अपने भाग्य के निर्माता स्वयं है, ठीक है। तुम जो तुम सहायता चाहते हो या फिर तुम्हारे शरीर के अंदर जो भी आत्मा है वो क्या है, मौजूद है, वो क्या है, तुमको अपने आप को क्या दुर्बल कर देती है। अर्थात तुम सभी काम कर सकते हो क्योंकि तुम ईश्वर की संतान हो। तो तुम्हारे अंदर जो शक्ति है, तुम्हारे अंदर जो आत्मा है, वो क्या है, तुम सभी काम कर सकते हो, तुम सब कठिन से कठिन काम कर सकते हो क्योंकि तुम क्या है, ईश्वर की संतान हो। तुम ईश्वर पर भरोसा करते हो, तुम ईश्वर पर विश्वास करते हो। इसीलिए क्या है, सभी जो भी अच्छा मनुष्य है और जो ईश्वर पे भरोसा करता है, ईश्वर को मानता है, ईश्वर की संतान है वो, तो वो जो है कोई भी कठिनाइयों में नहीं रहेगा, कोई भी बुरी परिस्थितियों में नहीं रहेगा, कोई समस्याएं नहीं आएगी। हर एक समस्या क्या है, हटती चली जाएगी क्योंकि वो एक अच्छे मानव मनुष्य होने के कारण जो है वो सभी कठिनाइयाँ जो भी सभी परिस्थितियाँ हैं तो समाप्त हो जाती है और तुम क्या है, सफलता की सीढ़ी चढ़ने लगते हो। तो इसीलिए विवेकानंद जी कहते हैं कि भगवान पर विश्वास रखो, अपने मन में जो है त्याग और सेवा की भावना रखो, दूसरों के प्रति प्रेम रखो, दया रखो और अपने जो है दूसरों का जो है ख्याल जो कहते हैं या फिर उन्हें मदद सहायता करो। तो क्या है, अपने जो भी सफलता, जो भी हम अपने पद पर कठिनाइयाँ आएगी तो वो क्या है, सफलता की राह पर चलती निकलेगी। ये सब कठिनाइयाँ खत्म हो जाएगी, दूर हो जाएगी और हम क्या है, सफलता की राह पर चलते निकलेंगे। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि तुम लोगों को ये पाठ समझ में आएगा। वो क्या इतना कठिन नहीं है, आ, सरल है। तो आप लोग जो है इसे फिर एक बार अच्छे से पढ़ लो, ठीक है। अब मैं चलती हूँ।